नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि कर्मचारियों का जल्द बढ़ेगा महँगाई भत्ता, दो लाख तक बढ़कर मिलेगी सैलरी। तो हर कर्मचारी जाने आखिर कैसे। तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएँगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों 2021 की तरह 2022 भी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी सौगात लेकर आने वाला है। एक बार फिर केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी बढ़ने वाली है और यह बढ़ोतरी दो लाख तक होगी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक 2022 में केंद्रीय कर्मचारियों का महँगाई भत्ता तीन प्रतिशत बढ़ना तय माना जा रहा है। इसके बाद यह इकतीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो जाएगा और इसे देश के करीब एक करोड़ कर्मचारियों को लाभ मिलेगा। यह दूसरा मौका होगा जब डीए बढ़ेगा और इससे पहले डीए अट्ठाईस प्रतिशत से इकतीस प्रतिशत किया गया था। हालांकि इसका ऐलान कब होगा इसके बारे में अधिक जानकारी अभी तक नहीं आई है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक केंद्रीय कर्मचारियों को जल्द केंद्र की मोदी सरकार महँगाई भत्ते की सौगात दे सकती है। दिसंबर 2021 के लिए एआईसीपीआई आईडब्ल्यू के आंकड़े जारी हो चुके हैं, जिसे 0.3 अंक घटकर 125.4 अंक पर आ गया है और सूचांक एक अंक की कमी के आधार पर तीन सौ इकसठ तक पहुंच गया है। इसका मतलब यह है कि महँगाई भत्ते के लिए 12 माह के सूचांक का औसत तीन सौ इक्यावन दशमलव तीन तीन हुआ है, यानी औसत सूचांक पर चौंतीस दशमलव जीरो चार प्रतिशत डीए होगा। किंतु डीए पूर्णांक में यह भी तय होता है कि जनवरी 2022 में कुल चौंतीस प्रतिशत बनेगा। ऐसे में कर्मचारी का तीन प्रतिशत महँगाई भत्ता बढ़ना तय माना जा रहा है। दोस्तों अभी तक यह ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन संभावना जताई जा रही है कि मोदी सरकार होली से पहले इसकी घोषणा कर सकती है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार यदि कर्मचारी का महँगाई भत्ता तीन प्रतिशत बढ़ता है तो डीए इकतीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो जाएगा और वेतन में बीस हजार आठ सौ अड़तालीस, तिहत्तर हजार चार सौ चालीस और दो लाख बत्तीस हजार एक सौ बावन रुपये तक की वृद्धि होगी, जिसमें हर लेवल के हिसाब से कर्मचारियों की सैलरी और डीए में अलग-अलग बढ़ोतरी होगी। इससे 48 लाख कर्मचारी और अड़सठ लाख पेंशनरों को लाभ मिलेगा। पहले संभावना जताई जा रही थी बजट 2022 में इसकी घोषणा की जा सकती है, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाया। अब उम्मीद है कि आगामी चुनाव से पहले सरकार इसका ऐलान किया जा सकता है। हालांकि सरकार की तरफ से अभी तक कोई बयान सामने नहीं आया है।
तो दोस्तों, वर्तमान में केंद्रीय कर्मचारी इकतीस प्रतिशत डीए मिल रहा है, लेकिन अब जनवरी 2022 में डीए में तीन प्रतिशत की वृद्धि से डीए इकतीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो गया है और महँगाई भत्ते का भुगतान बेसिक सैलरी पर होगा। महँगाई भत्ता चौंतीस प्रतिशत हो जाने के बाद अठारह हजार बेसिक सैलरी वाले कर्मचारियों को छह हजार एक सौ बीस रुपये डीए मिलेगा, यानी उनकी मासिक सैलरी में पाँच सौ चालीस रुपये बढ़ेंगे। इस तरह से वार्षिक वेतन छह हजार चार सौ अस्सी रुपये का इजाफा होगा। इन कर्मचारियों को इकतीस प्रतिशत डीए के हिसाब से अभी पाँच हजार पाँच सौ अस्सी रुपये मिल रहे हैं। तो दोस्तों, हम आप सैलरी का पूरा गणित समझाते हैं। तो दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी का तीन प्रतिशत डीए बढ़ने पर सैलरी में बीस हजार रुपये तक का इजाफा होगा। अगर डीए तैंतीस प्रतिशत होता है तो बेसिक सैलरी अठारह हजार रुपये है तो कर्मचारी को डीए पाँच हजार नौ सौ चालीस रुपये का इजाफा होगा और टीए और एचआरए जोड़ने पर सैलरी इकतीस हजार एक सौ छत्तीस रुपये हो जाएगी। अगर डीए चौंतीस प्रतिशत होता है तो अठारह हजार रुपये बेसिक सैलरी वाले कर्मचारी का डीए सालाना छः हजार चार सौ अस्सी रुपये और छप्पन हजार सैलरी वालों का सालाना बीस हजार चार सौ चौरासी रुपये हो जाएगा। अठारह हजार रुपये के मूल वेतन वाले कर्मचारियों को तिहत्तर हजार चार सौ चालीस रुपये का सालाना डीए मिलेगा और चौंतीस हजार चौंतीस प्रतिशत डीए होने से सैलरी में छः हजार एक सौ बीस रुपये महीने के हिसाब से तिहत्तर हजार चार सौ चालीस रुपये की बढ़ोतरी होगी। छप्पन हजार नौ सौ रुपये बेसिक सैलरी वाले कर्मचारी की बेसिक सैलरी उन्नीस हजार तीन सौ छियालीस रुपये प्रति माह भत्ते के हिसाब से सैलरी में दो लाख बत्तीस हजार एक सौ बावन रुपये का इजाफा होगा। अधिकतम बेसिक सैलरी में पूरे सत्रह सौ सात रुपये की बढ़ोतरी होगी और डीए बढ़ने से देश के अड़तालीस लाख केंद्रीय कर्मचारियों और करीब साठ लाख पेंशनरों को लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।